हेलो एवरीवन, वेलकम टू माइ चैनल, अगर आप हमारे चैनल पे नाए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब करने के बाद इसके साइट में जो बैल आइकन है उस पे प्रेस कीजिए, यहां आपको आल का ऑप्शन मिलेगा उस पे बाद हमारे नए वीडियो की update आपको मिलती रहेगी सारे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल पर जाएढे यहाँ वीडेुरस का option उस पर select करने के बाद आपको सारे वीडेट हमें ठाइग करने के साथ अगर को class गुड मानिंग फ्रेंड्स तूडे वी विल स्टेडी अबाउट पॉलिनोमियल्स एक्सरसाइज 2.1 फॉर्स्ट कॉश्चिन इज ग्राफ आफ य एक्वल टू पी एक्स आर गीवेन वी लो फाइंड दा नंबर आफ जीरोज ग्राफ आपको दिये गये हैं ग्राफ को देख करके आपको ये बताना है कि how many zeros will be there तो first of all you will study about first question this is y equal to px इसका ग्राफ है y equal to px तो कितने zeros होंगे means x की कितनी ऐसी values होंगी जिसके लिए px equal to 0 होगा तो इसको हम ग्राफ के थुरू कैसे consider करते हैं कैसे समझते हैं तो यहाँ पे देख लेते हैं कि ग्राफ y equal to px this is graph ये x axis को कितनी बार cut करता है x axis को कितनी बार cut करता है तो यहाँ पे आप देख रहे हो एक बार भी नहीं cut कर रहा है therefore no 0 means इस polynomial का कोई भी 0 नहीं होगा x की किसी भी value के लिए px कभी भी 0 नहीं होगा second question this is your graph यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये y equal to px है y equal to px है तो यहाँ पे px and x axis x axis means ये x x dash x axis को how many times intersect करता है only one time suppose this point is a suppose this point is a therefore यहाँ पे only one 0 होगा means x की केवल एक ही ऐसी value होगी for which px equal to 0 therefore इसको write कर सकते हो one 0 यहाँ पे x की only one value होगी for which px equal to 0 third is ये आपका graph है अब यहाँ पे हम check करेंगे कि px y equal to px this is graph x axis को how many times intersect करता है the first point is a second point is b third point is c आप अपने हिसाब से points के name दे सकते हो आप देख पा रहे हो यहाँ पे x axis and graph three times intersect कर सकते हैं therefore you can write 3 0 3 0 this graph y equal to px या this polynomial y equal to px have 3 0 three different points होंगे x के means x की three different values होंगी जिसके लिए y equal to px 0 होगा fourth number पे आता है ये आपका graph given है यहाँ पे हम लोग check करेंगे x axis को two times cut कर रहा है यहाँ पे इसको m n two points you can consider तो two points पे intersect हो रहा है graph x axis से therefore this graph have two 0 how many 0 two 0 तो इस तरह से graph को देख करके you can decide how many 0s will be there okay friends I hope you will like this video and share maximum thank you